एमपी सुया स्टेट बन गया है मदपदेश में इस साल सुयाभीन का उत्पाधन रिकॉर्ट्स तर पर है लेहाजा सुयाभीन किसान मांग कर रहे हैं कि उनकी फसल कम से कम 6,000 रुपे प्रतिक्विंटल की दर पर सरकार खरिदारी करे लेकिन मोहन कैबिनेट की बैठक में सुयाभीन की एमस्पी को लेकर जो फैसला हुआ वो काफी कम है मोहन कैबिनेट के फैसले की जानकारी देते हुए राज जी कैबिनेट मंतरी केलाश विजवरगी ने बताया कि MP सरकार ने केंद्र से मांग की है कि राजी के किसानों की सोयवीन और तालिस सो रुपे प्रती क्विंटल की दर्जे खरीदा जाए तो किसानों में उसको लगता है कि उत्पादन हमारा बहुत हुआ है अच्छा उत्पादन हो रुपे प्रती क्विंटल किया जाए हाला कि मंगलवार को सुबर सोयवीन के समर्थन मूल्य को लेकर देश की क्रशी मंत्री श्रवराद सिंग चोहान का बड़ा बयान आया श्रवराद सिंग चोहान की माने तो केंद्र सरकार ने सोयवीन का समर्थन मूल्य किसान हित्यासी Πरदान मंतरी है सोया बीन के समर्थन मू लित्ते है और वो है चार हजार 49494 कुंटल एक और हमारी प्रतिबद्धता है कि हम मिनिमम सपोर्ट प्राइज पर सोयाबीन किसानों का खरी देंगे किसानों को उसके पसीने की पूरी कीमत देना ये मोधी सरकार की भारती जनता पार्टी एंड ये सरकार की प्रतिवधता है फिलाल अब मोहन कैबिनेट का ये फैसला कॉंग्रेस के निशाने पर है कॉंग्रेस सवाल कर रही है कि सोयाबीन की MSP केंदर सरकार ने 4994 रुपे तई की है लेकिन राजी की सरकार और 400 रुपे प्रतिविंटल करने का केंदर सरकार से आगर कर रही है जबकि किसान कम से कम 6000 रुपे प्रतिविंटल की मांग कर रहे है ऐसे में आखिर राजी की सरकार सोयाबीन की MSP कम करने को क्यों कह रही है विर रिपोर्ट, MP तक प्रतिविंटल कर रहे है